अगर confusingverbs की बात करें तो confusingverbs के लिस्ट में अगर सबसे ज़्यादा कोई confusingverbs है, the most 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 confusingverbs है, तो ये है लाई वर्सेस ले। ये दो ऐसे वर्ब्स है, चाहे कितना बार भी आप इनके बारे में स्टडी कर लो, इनके बीच का डिफरेंस के बारे में जान लो, इनके यूसेज के बारे में जान लो, मेन टाइम पे एग्जाम के समय में अगर एग्जामिनर आपको लाई या ले से रिलेटेड कोई क्वेश्चन दे दिया, कोई क्वेश्चन सेट कर दिया, तो ज़्यादातर चांसेस है कि वहाँ पर हम और कंफ्यूज हो जाते हैं, हमसे मिस्टेक हो जाती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन दोनों वर्ब्स के बीच में एक्चुअल डिफरेंस क्या है, और इस वीडियो को देखने के बाद आपका लाई और ले से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, आपको दोबारा स्टडी करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। Because मैं ना केवल इन दोनों वर्ब्स के अलग-अलग फॉर्म्स के बारे में बताऊंगा, इनके डिफरेंट मीनिंग्स के बारे में बताऊंगा, बल्कि साथ ही साथ हम कुछ क्वेश्चंस के फॉर्म में इन वर्ब्स को अप्लाई करना भी सीखेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आइए सबसे पहले हम लाई का मीनिंग जानते हैं। तो सेम स्पेलिंग के साथ लाई का दो मीनिंग होता है। लाई का दो मीनिंग होता है, जिसमें पहला मीनिंग है to make a false statement. मतलब हिंदी में हम क्या बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं झूठ बोलना, यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट पास करना। और लाई का जो सेकंड मीनिंग होता है, लाई का सेकंड मीनिंग होता है टू रेस्ट और रिक्लाइन। तो रेस्ट या रिक्लाइन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे लेटे हुए होना या पड़ा हुआ होना या फिर टिका हुआ होना। तो इसका लाई का जो अगर हम मीनिंग की बात करें तो इसका हिंदी में क्या-क्या मीनिंग होता है, लेटना, जैसे कि आप बिस्तर पे लेटे हुए, आप बिस्तर पे लेटे हुए, बिस्तर पे सो रहे हैं, तो आपका पोजीशन कैसा होता है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे आप रेस्ट कर रहे होते हैं, आप रिक्लाइन कर रहे होते हैं। बात समझ में आ रही है। इसका मतलब एक और क्या होता है, पड़ा होना। पड़ा होना का मतलब कोई भी वस्तु, कोई भी चीज़ इधर उधर पड़ा होना, नीचे, अ, जमीन पे या बिस्तर पे ऐसे पड़ा होना। बात समझ में आ रही है। उसके बाद देखो क्या इसका मतलब होता है, टिका होना। अगर कोई भी वस्तु दूसरे वस्तु से अगर टिका हुआ है और वो भी कैसा पोजीशन में, हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे, तो उसके लिए भी हम क्या बोलेंगे, लाई बोलेंगे। और इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है, लाई का एक और मीनिंग होता है अवस्थित होना या फिर अवस्थित रहना। जैसे कि अगर मैं बात करूं तो दिल्ली कहाँ अवस्थित है, दिल्ली इंडिया में है, अ, दिल्ली लाइज इन इंडिया। तो यहाँ पर लाई का क्या मतलब हुआ, किसी जगह पे सिचुएटेड होना या किसी जगह विशेष पे किसी चीज़ का होना। तो इसके लिए भी हम क्या करते हैं, लाई का प्रयोग करते हैं। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर इस सेम स्पेलिंग के साथ लाई का दो मीनिंग, और एक हम बात करें ले, तो एक का स्पेलिंग होता है ले, एल ए वाई, ले। तो ले का मतलब क्या होता है, ले का मतलब होता है to put down. Put down का मतलब होता है नीचे रख देना या गिरा देना या नीचे रख देना या फिर, या फिर बिछा देना हम कह सकते हैं। तो इसका हिंदी मीनिंग से जानते हैं, इसका हिंदी मीनिंग होता है लिटा देना। ध्यान देना कि लाई का मतलब होता है लेटना, लेकिन ले का मतलब होता है किसी को लिटा देना, मतलब उसको रख देना वहां पर, या फिर रखना कह सकते हैं, गिरा देना कह सकते हैं या बिछाना कह सकते हैं। और मुर्गी का जो अंडे देना होता है या फिर कोई भी फीमेल बर्ड जो अंडे देती है तो उसके लिए भी क्या बोलते हैं, ले एग्स। अंडे देना को क्या बोलते हैं, ले एग्स कहते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका मीनिंग क्लियर हो गया, लेकिन सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होगा इन वर्ब्स के फॉर्म्स में। तो चलिए इनके फॉर्म्स के बारे में जानते हैं। तो इन वर्ब्स के साथ जो दूसरी बात जो सबसे ज्यादा आपको ध्यान देना चाहिए वो है इन वर्ब्स के शुरुआती तीन फॉर्म्स। तो किसी भी वर्ब के टोटल फाइव फॉर्म्स होते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर केवल वी वन, we to और वी थ्री पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, बिकॉज इन वर्ब्स के साथ जो सबसे ज़्यादा कोई कंफ्यूजिंग चीज़ है वो है इन वर्ब्स के थ्री फॉर्म्स। ये थ्री फॉर्म्स जो होते हैं ये बहुत ज़्यादा आपको कंफ्यूज करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करते समय। तो चलिए अगर मैं झूठ बोलना की बात करूं, अगर लाई का मीनिंग है झूठ बोलना, तब इसका तीन फॉर्म क्या होगा। तो पहला फॉर्म इसका हो जाएगा लाई। किसी भी वर्ब का जो पहला फॉर्म होता है वो उसका ओरिजिनल फॉर्म ही होता है। इसका पास्ट फॉर्म यानी कि इसका सेकंड फॉर्म हो जाएगा लाइड, और इसका जो थर्ड फॉर्म होगा ये भी लाइड हो जाएगा। अगर मैं बात करूं लेटना, लाई का दूसरा मीनिंग क्या होता है, लेटना। तो लेटना के सेंस में अगर बात करें तो इसका जो we one होगा ये भी लाई होगा। पहला देखो किसी भी वर्ब्स का जो पहला फॉर्म होता है उसका ओरिजिनल फॉर्म होता है, और इसका अगर हम लाई का अगर जब लाई का मीनिंग अगर लेटना हो तो इसका जो पास्ट फॉर्म होगा ये होगा ले, ये क्या होगा, ले होगा। इसका we to क्या हो जाएगा, ये ले हो जाएगा। और इसका थर्ड फॉर्म क्या होगा, इसका थर्ड फॉर्म हो जाएगा लेन। बात समझ में आ रही है? देखो यहाँ पर जो कंफ्यूजन सबसे ज्यादा जो होता है वो होता है यहाँ पर देखो ले क्या लाई का सेकेंड फॉर्म है, और यहाँ पर जो ले है ये आपका we one भी है, ये ले क्या है, ये ले we one भी है। तो यहीं पर ये कंफ्यूजन क्रिएट कर देता है हमारे लिए। तो आपको विशेषकर ध्यान रखना है यहाँ पर कि एक तो ले होता है लाई का सेकेंड फॉर्म, जब इसका मीनिंग होता है लेटना या फिर पड़ा होना या फिर टिका होना। और ले की बात करें तो ले हमारा फर्स्ट फॉर्म भी है, ले क्या, ले फर्स्ट फॉर्म भी है। जब ले का मतलब ध्यान देना, जब रखना मीनिंग होता है, जब मीनिंग क्या होता है, रखना होता है या बिछाना होता है या रख देना होता है, तब यहाँ पर क्या होता है, ले हमारा L A Y lay V one भी होता है, और तब इसका जो we to होता है यानी कि पास्ट फॉर्म होता है ये लेड होता है, और इसका we three भी लेड होता है। ये फॉर्म्स आपको पता होना चाहिए कि अलग अलग मीनिंग में दो जो हमारा लाई है और एक ले है, इसके क्या जो तीन डिफरेंट फॉर्म्स है इस पर आपको ध्यान रखना चाहिए। अभी आपको बात समझ में आ गया। यहाँ पर क्या हुआ कि आपने इन वर्ब्स के मीनिंग के बारे में भी जान लिया और इनके तीन डिफरेंट फॉर्म्स के बारे में भी जान लिया। चलिए अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्योंकि कोई भी चीज़ जान लेना काफ़ी नहीं होता है, सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ होता है उसको अप्लाई करना होता है। तो चलिए अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है you have dash to me. तो सेंटेंस का मीनिंग क्या आ रहा है, सेंटेंस का मीनिंग आ रहा है कि तुमने मुझसे झूठ बोला है, तुमने मुझसे झूठ बोला है। तो झूठ बोलना को क्या होता है, लाई होता है। झूठ बोलना क्या क्या होता है, लाई होता है। और यहाँ पर जो वर्ब आएगा ये हैव के बाद आएगा, तो हम जानते हैं कि हैव के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म चाहिए होता है। तो लाई का थर्ड फॉर्म क्या होगा बताना, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी या ऑप्शन डी। तो हमें क्या चाहिए, झूठ बोलने के मीनिंग में, झूठ बोलने के मीनिंग में लाई का थर्ड फॉर्म चाहिए। तो झूठ बोलने के मीनिंग में जो लाई का थर्ड फॉर्म होता है ये लाइड होता है। तो इसलिए इस सेंटेंस के लिए जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा option B, option B is the right answer, lied. यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर लाइड लगाना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है यहाँ पर, ही डैश under a tree to sleep. अब देखो इसका मीनिंग क्या हो रहा है, पेड़ के नीचे क्या करेगा, पेड़ के नीचे वो सोएगा। भाई कैसे सोता है लोग, बैठ करके सोता है या फिर हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे लेट करके सोता है? तो हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे लेट करके सोएगा। तो यहाँ पर लेटना का सेंस आ रहा है, यहाँ पर सेंस किसका आ रहा है, लेटना का आ रहा है, और लेटना का आ रहा है तो ध्यान देना यहाँ पर कि वह जो है ना पेड़ के नीचे लेट गया सोने के लिए। तो लेट गया तो कहानी कब का है, पास्ट का है। तो हमें क्या चाहिए लेटना का मीनिंग में, तो लेटना का देखो क्या होता है, लेटना का होता है लाई होता है, लेकिन इसका पास्ट फॉर्म चाहिए। तो लेटना के सेंस में जो लाई का जो पास्ट फॉर्म होता है वो क्या होता है, ले होता है, एल ए वाई होता है, ले होता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि lay, he lay under, he lay under a tree to sleep. ये बात आपको समझ में आ रही। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, she dash the books on the table, मतलब उसने बुक को क्या कर दिया, बुक को टेबल पे रख दिया। तो रख देना का क्या होता है, बुक्स को उसने क्या किया, टेबल पे रख दिया। तो रख देना का क्या होता है, रख देना का ले होता है, रख देना का क्या होता है, ले होता है। तो ये क्या we one है, लेकिन रख दिया उसने बुक्स को टेबल पर रख दिया, मतलब हमें पास्ट फॉर्म चाहिए। तो ले का पास्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, ले का we to क्या हो जाएगा, लेड हो जाएगा, एल ए I D हो जाएगा। तो एल ए I D कहाँ पर है, ऑप्शन बी में। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, she laid, she laid the books on the table. ये मीनिंग आपको क्लियर हो रहा है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the secret of success dash in hard work. तो यहाँ पर देखो सेंटेंस का मीनिंग क्या हो रहा है, सेंटेंस का मीनिंग हो रहा है कि सफलता का जो राज है ना कहाँ छिपा हुआ, सफलता का राज हार्ड वर्क में छिपा हुआ। तो हार्ड वर्क में छिपा मतलब कि हार्ड वर्क में स्थित है, हार्ड वर्क में अवस्थित है। तो यहाँ पर अवस्थित या एग्जिस्ट करना का सेंस में हो रहा है, एग्जिस्ट करना का सेंस में हो रहा है। बात समझ में आ रही है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए लाई का यूज करेंगे, लाई का यूज करेंगे। तो ध्यान देना सेंटेंस का जो हमारा सेंस है ये जनरल सेंस है, ये यूनिवर्सल ट्रूथ भी बता रहा है। तो इसको यूनिवर्सल ट्रूथ को हम किस टेंस में रखते हैं, सिंपल प्रेजेंट में रखते हैं। तो सिंपल प्रेजेंट में हमारा सब्जेक्ट क्या हो गया यहाँ पर, सीक्रेट है। तो इसके साथ क्या करना पड़ेगा, इसके साथ हमें सिंगुलर वर्ब को चुनना पड़ेगा, नहीं वी फाइव को चुनना पड़ेगा। तो इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन सी। तो कभी भी स्थित होना या कोई भी चीज़ का किसी चीज़ में छिपा होना, ठीक है, इसके लिए भी हम क्या करते हैं, लाई का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, लाई का। मतलब कौन सा सेंस वाला, जो लेटना का सेंस था ना, उसी सेंस में भी हम लोग और क्या मीनिंग होता है, और मीनिंग होता है किसी जगह पे स्थित होना या एग्जिस्ट करना या कोई भी चीज़ का किसी चीज़ में कंटेन होना, उसमें निहित होना, तो भी हम क्या करते हैं, लाई का यूज़ करते हैं। बात समझ में आ रही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा lies, the secret of success lies in hard work. Next question देखते हैं। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है his chickens dash eggs every day, यानी उसके जो चिकन्स है, उसके जो मुर्गियां है ना, वो हर दिन अंडे देते हैं। तो यहाँ पर अंडा देना, देखो रख देना, रख देना या फिर अंडे देना, या फिर अंडे देना, अंडे देना। तो इसके लिए कौन सा वर्ब है? इसके लिए वर्ब है एल ए वाई, ले, और ले क्या वी वन है, ये वी वन है। तो ध्यान देना, सबसे पहले यहाँ पर ध्यान देंगे कि सेंटेंस का टेंस क्या है और वर्ब का कौन सा फॉर्म लगाना पड़ेगा। यहाँ लिखा हुआ एवरी डे, उसके जो मुर्गियां हैं वो हर दिन अंडे देते हैं। तो हर दिन का जो भी काम हर दिन होता है उसके लिए हम कौन सा टेंस यूज करते हैं? सिंपल प्रेजेंट टेंस। और सिंपल प्रेजेंट में हमें क्या चाहिए होता है? वी वन चाहिए होता है या वी फाइव चाहिए होता है, या तो वी वन या तो वी फाइव। वी फाइव की बात करें तो उसका वी फाइव क्या हो जाएगा? लेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लेज हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर चिकन से मतलब प्लूरल है, तो प्लूरल के फॉर्म में हमें वर्ब को लेना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पर लेज नहीं होगा बिकॉज यहाँ पर चिकन्स यानी प्लूरल है, तो प्लूरल वर्ब क्या हो जाएगा? सिंपल प्रेजेंट के लिए ले हो जाएगा, यानी वी वन वाले फॉर्म को लेना पड़ेगा। Option B is the correct answer. His chickens lay eggs every day. ये बात आपको समझ में आई? चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है Darwin dash the foundation of the theory of evolution. तो डार्विन ने क्या किया था भाई? एवोल्यूशन का जो थ्योरी है उसका फाउंडेशन रखा था, उसका नींव रखा था। तो यहाँ पर फाउंडेशन, किसी चीज़ का फाउंडेशन रखना, नींव रखना, यानी रखना का सेंस आ रहा है, रख देना या रखना का सेंस आ रहा है। तो अगेन यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर ले का हम यूज करेंगे, और ले क्या वी वन है। तो डार्विन ने ही क्या किया था, इसका फाउंडेशन रखा था। किसका भाई? एवोल्यूशन का जो थ्योरी है इसका फाउंडेशन किसने रखा था? डार्विन ने, चार्ल्स डार्विन ने रखा था। तो रखा था मतलब कहानी कब का है? पास्ट का है। तो हमें पास्ट फॉर्म चाहिए, यानी इसका सेकंड फॉर्म चाहिए। तो इसका सेकंड फॉर्म क्या हो जाएगा? इसका सेकंड फॉर्म लेड हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option, option C, option C is the right answer. Darwin laid the foundation of the theory of evolution. बात समझ में आ रही? चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं। देखो नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है the rebels were asked to dash down their arms. Sentence का सेंस क्या रहा है? जो रेबल्स है, जो विद्रोही है, उसको अपने हथियार डालने को कहा गया, उसको अपने, उन लोगों को अपने हथियार को रख देने के लिए कहा गया। तो हथियार डाल देना, हथियार रख देना मतलब सरेंडर कर देना। इसके लिए क्या होता है? इसके लिए भी रखना का मीनिंग आ रहा है। तो रखना का मीनिंग आ रहा है तो क्या करेंगे? ले का यूज करेंगे। और यहाँ पर इसके लिए क्या करते हैं, इसको फ्रेजल वर्ब बना देते हैं। ले के साथ क्या करते हैं? डाउन लगा देते हैं। तो ले डाउन का मतलब होता है हथियार रख देना और सरेंडर कर देना। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर टू के बाद क्या चाहिए? वी वन चाहिए। टू के बाद वी वन चाहिए, क्योंकि, अ, इन्फिनिटिव में टू के बाद हमेशा क्या आता है? वी वन आता है। तो ले का वी वन ले ही होगा, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ले ही हो जाएगा, ठीक है। यानी कि option A, option A is the right answer. बात समझ में आ रही है? तो वीडियो के एंड में ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, इसका करेक्ट आंसर आप नीचे हमें कमेंट में लिखकर बताएंगे। बाकी मुझे आशा है कि अब आपको इन वर्ब्स से रिलेटेड जितने भी कंफ्यूजन है, सारे कंफ्यूजन अब तक आपके दूर हो गए होंगे। आपको वीडियो कैसा लगा? आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर कीजिए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then it's a good bye, take care.